नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है धनतेरस पर किस प्रकार झाड़ू की खरीदारी आपके जीवन में खुशहाली ला सकती है। सबसे पहले आपको बता दें कि धनतेरस पर देवी लक्ष्मी और कुबेर का पर्व माना जाता है। इस दिन गणेश जी की पूजा करने से भी आपके जीवन में रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति होती है, यानी समृद्धि आपके घर पर अपने आप चली आती है। धनतेरस पर कई मान्यताएँ हैं कि यदि इस दिन हम कुछ ऐसी वस्तुएँ खरीदते हैं जिनका जो वर्णन है हमारे शास्त्रों में दिया गया है, तो आपके घर में कभी भी पैसे की कमी नहीं होती है। हमेशा आपके घर में अन्न और धन दोनों ही पूर्ण रूप से रहते हैं। धनतेरस पे की गई खरीदारी आपके जीवन में साल भर माता लक्ष्मी की जो है कृपा दृष्टि बनाती है। सबसे पहले जानते हैं कि गणेश जी और लक्ष्मी जी की प्रतिमा जो कि धनतेरस पर खरीदना सबसे शुभ होता है। धनतेरस के दिन आपको लक्ष्मी देवी और गणेश जी की मूर्ति घर में ज़रूर लानी चाहिए। इससे पूरे साल घर में धन और अन्न की कभी भी कमी नहीं होती है। ये देवी देवता धन और बुद्धि को बढ़ाते हैं, साथ ही साथ आपके जीवन में समृद्धि लेकर आते हैं। कई लोग कहते हैं कि हमें किस प्रकार की धातु खरीद से खरीदनी चाहिए या कौन सी धातु की खरीदारी धनतेरस में करनी चाहिए, तो इसके लिए भी धनतेरस के दिन हमें धातु जो होती है वो पीतल, सोना व चांदी का सामान हमें ज़रूर खरीदना चाहिए। ऐसा माना जाता है इस दिन चांदी के सिक्के खरीदने से आपके जीवन में जो है संपत्ति बहुत बढ़ती है और हर साल जो है एक नया सिक्का खरीद कर इस सिक्कों को हमेशा जमा करते रहना चाहिए, यानी कि हर धनतेरस पर एक सिक्का खरीदते जाएं अपने जीवन में और इसे जो है लगातार बढ़ते बढ़ाते जाएं। इससे कहा जाता है कि आपके जीवन में संपत्ति लगातार बढ़ती रहती है। इस दिन चीज़ों को खरीदने से इंसान की किस्मत बदलती है, घर में लक्ष्मी देवी की कृपा बनती है। पुराने समय से ही सोने और चांदी के आभूषण बर्तन खरीदना बहुत शुभ माना जाता है, परंतु आज के ज़माने में अगर हम सोना चांदी ना खरीद पाएँ तो आप इस बात की ज़रूर कोशिश करें कि पीतल के बर्तन ज़रूर खरीदें। इस दिन पीतल के कलश खरीद सकते हैं, पीतल की थालियाँ खरीद सकते हैं। इसी के साथ धनतेरस के दिन हमें देवी लक्ष्मी का प्रतीक माने जाने वाले झाड़ू को ज़रूर खरीदना चाहिए। धनतेरस के दिन नई झाड़ू लाने से घर की नकारात्मक जितनी भी ऊर्जाएं हैं वो बाहर चली जाती हैं और घर की जो साफ ऊर्जाएं या पॉजिटिव ऊर्जाएं आपके घर में आने लगती हैं। इसके साथ ही अन्य धन की कभी कमी नहीं होती है, साथ ही साथ धन के जितने भी मार्ग हैं वो खुलने लगते हैं। इसके अलावा धनतेरस पे भाइयों और बहनों में स्फटिक का श्रीयंत्र भी ज़रूर खरीदना चाहिए। अगर आपके घर में अभी श्रीयंत्र की स्थापना आपने नहीं करी है तो इस दिवाली ज़रूर करिए, क्योंकि इस दिन स्फटिक के श्रीयंत्र को लाने से घर में लक्ष्मी जी आपके घर की ओर खींची चली आती हैं। दिवाली की जो लक्ष्मी गणेश जी की पूजा होती है, कुबेर जी की पूजा होती है, इस यंत्र की puja उसी समय करनी चाहिए। फिर पूजन के बाद केसरी रंग के कपड़े में से लपेट कर थोड़े से केसर के जो दाने होते हैं या जो उसकी पंखुड़ी होती है उसमें रख कर अपनी तिजोरी या अपने गले या अपने व्यापार स्थल पर जहाँ पर धन रखते हैं या जहाँ पर सोना चांदी का जो भी आपका बॉक्स हो उसमें हमें रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है इतना सा कार्य अगर आपने अपने जीवन में कर लिया, क्योंकि यंत्रों के राजा कहे जाते हैं श्री यंत्र, और धनतेरस के दिन अगर स्फटिक के श्री यंत्र खरीद कर इनकी स्थापना कर लेते हैं तो आपके जीवन में कभी भी जो है किसी भी चीज़ की कमी नहीं आती है। संपत्ति, धन तथा वैभव अपने आप ही आपके जीवन में आने लगता है। ऐसा भी माना जाता है धनतेरस के दिन हमें जो है कौड़ियाँ ज़रूर खरीदनी चाहिए, बहुत शुभ मानी जाती हैं। जिस घर में कौड़ियाँ रहती हैं उस दिन उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। आप lakshmi puja के बाद इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर जो है अपने घर के प्रमुख द्वार या अपनी तिजोरी में रख सकते हैं। ये कार्य करने से धनतेरस पर, क्योंकि लक्ष्मी जी का ही छोटा स्वरूप माने जाते हैं कौड़ियाँ, और कौड़ियाँ रखना बहुत शुभ होता है अपने जीवन में, आपके गले में, आपकी तिजोरी में, व्यापार स्थल पे। तो जब हम धनतेरस के दिन इन्हें लेकर आएंगे तब जो दिवाली तक की puja होगी इन्हें वहीं लक्ष्मी जी के चरणों में रखा रहने दीजिए। उसके बाद इन कौड़ियों को लाल रंग के कपड़े में बांधकर जो है कहीं भी रख लीजिए जहां धन रखते हैं। आप देखेंगे कितनी धन की बरकत आपके जीवन में आने लगेगी। साथ ही साथ हमें इस दिन यानी धनतेरस के दिन कुबेर जी की छोटी तस्वीर या इनका सिक्का जो है अपने घर में ज़रूर लेकर आना चाहिए। इनकी puja करने के बाद ही आपके जीवन में जो है धन बढ़ता है, क्योंकि भगवान कुबेर जो है धन के देवता माने जाते हैं। गणेश जी की puja जब इनके साथ की जाती है तो धन तो आता है, साथ ही साथ विघ्नहर्ता गणेश जी सभी विघ्नों को हर देते हैं, यानी धन को आपके पास आने में जितने भी विघ्न हैं वो सब जाने लगते हैं। तो कुबेर जी का सिक्का या मूर्ति धनतेरस के दिन आप अपने घर में ज़रूर लेकर आइए। साथ ही साथ ऐसा भी माना जाता है धनतेरस के दिन दक्षिणावर्ती शंख, सात मुखी रुद्राक्ष को भी इस दिन घर में लाने से सभी कष्टों को दूर किया जा सकता है। माँ लक्ष्मी आपके घर पर विराजित होती है। धनतेरस के दिन आप इन सभी चीज़ों में से अगर एक भी चीज़ अपने घर में लेकर आते हैं, क्योंकि ये बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इस धनतेरस पर आप या तो कौड़ियाँ ले आइए या कुबेर जी की मूर्ति ले आइए या जो चांदी के सिक्के होते हैं, फिर अगले धनतेरस पे जो है आप दूसरी चीज़ ले आइए। ऐसा करने से आपके जीवन में धन का जो संचार रहता है सदैव बना रहता है। साथ ही साथ ऐसा होता है कि आपके घर में जो है अपने आप जो money फ्लो होता है, यानी धन के जो मार्ग होते हैं वो खुलने लगते हैं। हमें इस दिन भगवान धन्वंतरी जी की puja ज़रूर करनी चाहिए, जो कि कुबेर देवता के रूप में भी पूजे जाते हैं।
नई झाड़ू और सूपड़ा खरीदने से भी आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है। इनका विधिवत puja कीजिए। साया काल में दीपक प्रज्वलित करके अपने मकान, दुकान को सजाइए। ऐसा माना जाता है जिस प्रकार अपने मकान, दुकान और मंदिर को सजाएंगे उतना ही आपका सुंदर जीवन होता जाएगा। अलावा धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी को गुलाब के पुष्पों की माला हमें ज़रूर अर्पित करनी चाहिए। इन्हें सफ़ेद मिठाई का भोग लगाना चाहिए अपने सामर्थ्य अनुसार। तांबे, पीतल, चांदी से निर्मित आभूषण अगर आप माता लक्ष्मी की मूर्ति के लिए ख़रीद सकते हैं तो ज़रूर ख़रीदिए, या आप जो कुबेर दीपक, पीतल का दीपक होता है उसे ज़रूर ख़रीद कर अपने घर में लाइए। इसी के साथ ऐसा कहा जाता है कि अगर धनतेरस के दिन सूखे धनिए के बीज खरीद कर अपने घर पर रखते हैं तथा puja स्थल पर इन्हें दिवाली तक, अपने धनतेरस से लेकर दिवाली तक आपको ये जो सूखे धनिए के बीज होते हैं रखने चाहिए। बाद में इन जो बीज होते हैं या जो सूखा धनिया होता है इसे अपने व्यापार स्थल या अपने जो गल्ला होता है या जहाँ धन रखते हैं वहाँ पर रख लेंगे तो धन और संपत्ता जो है बढ़ने लगती है, यानी धीरे धीरे ये जो है अपने आप ही चीज़ें बढ़ने लगती है। कुबेर देवता का पूजन शुभ मुहूर्त में ही करना चाहिए। ऐसा माना जाता है राहु काल के समय इनका पूजन नहीं करना चाहिए, अन्यथा ये जो पूजन है आपको कभी भी नहीं लगता है। धनतेरस वाले दिन साया काल में हमें तेरह दीपक जलाकर तिजोरी में, जहां भगवान कुबेर देवता का स्थान आपने बनाया वहां पर इन दो स्थल पे जो है आपको तेरह दीपक ज़रूर लगाने चाहिए। अगर आपने कुबेर देवता को तिजोरी में ही रखा है तो वहीं पर तेरह दीपक जला लीजिए। अगर कुबेर देवता को आपने अपने मंदिर में विराजित किया है तो वहाँ पर तेरह दीपक जलाकर जो है इनकी puja कीजिए। ऐसा कहा जाता है, ऐसा करने से आपके जीवन में खुशहाली आती है। तो ये जो कार्य है बिल्कुल करना ना भूलें। साथ ही साथ आपको जो है गंध, पुष्प, अक्षत से पूजन कर दक्षिण दिशा की ओर मुख करके जो है प्रार्थना करनी चाहिए कि हमारे सभी पापों को जो है दूर करें, हमारे कर्मास को अच्छे करें, ताकि अगर क्योंकि आपके कर्म अच्छे होंगे तो ही धन की देवी लक्ष्मी जी आपके घर पर आएंगी, तभी वो जो है आपको बहुत सा धन लाभ देंगी। तो ये जो सामान है धनतेरस पर आपको ज़रूर ख़रीदना चाहिए। इसके अलावा एक सवाल आया था कि हमें puja का समय कैसे करना चाहिए, किस समय पर हमें puja करनी चाहिए। तो भाइयों और बहनों, धनतेरस के दिन puja के लिए सबसे उपयुक्त समय जो है प्रशोत काल होता है। जब स्थिर लगन होता है, माना जाता है अगर स्थिर लग्न में आप धनतेरस की puja करते हैं तो लक्ष्मी जी आपके घर में ठहर जाती हैं। वृषभ लग्न की को ही जो है स्थिर लग्न माना जाता है ज्योतिष में, और दिवाली और के दौरान जो है ये त्यौहार जो होता है अधिकतर प्रशोत काल के साथ ही होता है। तो आप जो है अपने जिस भी आप देश में रहते हैं, जहाँ भी प्रदेश में रहते हैं, वहाँ का जो है उस समय का स्थिर लग्न देखिए और तभी जो है पूजा पाठ कीजिए ताकि आपके जीवन में माता लक्ष्मी जो है स्थिर निवास करें। धनतेरस के दिन नई वस्तुएं खरीदनी ही नहीं बल्कि दीप भी जलाने चाहिए। इसके पीछे कई तरह की बातें हैं या मान्यताएं हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है जो आपका प्रवेश द्वार होता है वहाँ पे जब आप रंगोली बनाते हैं, दीपों को जलाते हैं, तो वहीं पर जो है माता लक्ष्मी आपके घर से घर में प्रवेश करती है। साथ ही साथ घर में अकाल मौत का जो भय होता है वो ख़त्म होता है, परिवार की लौ हमेशा जलती रहती है, पुत्र पौत्र की प्राप्ति होती है। धनतेरस पर नई बर्तन खरीदने की परंपरा के बारे में कहा जाता है कि जब धन्वंतरी प्रकट हुए थे तब उनके हाथों में अमृत से भरा हुआ कलश था। इसी के बाद से ही उनके जन्मदिन पर नए बर्तन खरीदने का चलन शुरू हुआ था। यही माना जाता है इस दिन जो भी वस्तु आप खरीदते हैं उसमें तेरह गुना वृद्धि होती है। अगर आपने सोना खरीदा है तो वो बढ़ेगा, अगर चांदी खरीदी है तो वो बढ़ेगी, अगर आपने बर्तन खरीदे हैं तो वो बढ़ेगा। दिवाली की रात लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करने के लिए लोग उनकी मूर्तियां भी धनतेरस के दिन ही इसीलिए खरीदते हैं ताकि माता लक्ष्मी और गणेश जी जो हैं स्थिर निवास करें उनके घर में तथा उन्हें बहुत सी जो है समृद्धि और बहुत सा मान सम्मान देकर जाएं। इस दिन जो है कमल गट्टे की माला, धार्मिक साहित्य, रुद्राक्ष की माला खरीदना भी बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन हमें जो है श्री यंत्र ज़रूर स्थापित करना चाहिए। अगर आपके घर में नहीं है, अगर पहले से है तो जैसे मैंने पहले बताया स्फटिक का श्री यंत्र, और अगर आपके घर में पहले से ही आपने श्री यंत्र की स्थापना कर रखी है जो कि तांबे और स्वर्ण में होता है या भोजपत्र पे होता है, तो उन्हें चार्ज ज़रूर करें। आपने कोई भी यंत्र लक्ष्मी जी के लिए बनाया है, श्री यंत्र चाहे या कुबेर यंत्र हो, कोई भी यंत्र हो, हमें धनतेरस से लेकर दिवाली तक माता लक्ष्मी के चरणों में उन सभी यंत्रों को रखना चाहिए। कौड़ियों को, या आपने अगर आ, कोई पोटली बनाई है जो कि दिवाली पर पोटली बनाई जाती है, तो उसे जो है इस समय पर चार्ज करना बहुत ज़रूरी है ताकि अगले साल के लिए जो है वो आपको उतनी ऊर्जाएं दे सके, क्योंकि माता लक्ष्मी स्वयं आपके घर में इस समय पर आती हैं। तो आप कोशिश करें कि धनतेरस पे जो भी यंत्र, जो भी चीज़ें हों, माता लक्ष्मी के चरणों में रखें, दिवाली तक पूजन करें, जो भी पूजन होता है वहीं रखे रहने दें। उसके बाद दूसरे दिन जो है वापस से उसे अपने तिजोरी या गले में रख दीजिए। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी।